हाई, वेलकम टो और चानल, हेग्जागॉन के किसी पॉइंट पे, हेग्जागॉन दिया है एक कोश्चन में, उसके किसी पॉइंट पे अगर नमबर ओफ पोर्स एक्ट होते हैं, और एक कॉनकरन फोर्स सिस्टिम बनता है, तो उसका रिजल्टन और डायरेक्शन कैसी निकाल करना है, five forces, one newton, three newton, five newton, seven newton, and nine newton, starting from a corner of a regular hexagon, इसके लिए आपको hexagon draw करना पड़ेगा, मैं या draw करतू, see this is hexagon आपने engineering graphics में पड़ा होगा, six sides, one, two, three, four, five, six, angles क्या होते हैं इसको, from x-axis, बाहर से hexagon को 60 degree होता है, side को, ठीक है, तो 180 में से 60 चले गए, तो अंदर से कितने होंगे, 120 degree, right, कितना होगा, 120 प्लस 60, तो अंदर से 120 degree, बाहर से 60 degree, this is our hexagon, तो what they are saying, starting from a corner of regular hexagon, acts towards its other remaining corners, अब कोई भी एक corner पकड़ो, यहां से start होगा, और दूसरे corners पे, forces acts होड़े है, in an order, determine the resultant of the force system, वो order में, मतलब पहले 1 आएगा, फिर 3 आएगा, 5 आएगा, 7 आएगा, 9 आएगा, तो देखो भी corner कौन से कौन से है, 1, 2, 3, 4, 5, 5 forces, इस corner की तरफ, एक force act हो रहा है, वो है, पहला वाला, 1 newton, 1 newton, दूसरा, 3 newton, यहां corner है, दूसरा, how much, 3 newton, तिसरा फोस इस corner पक्त हरा है, 5 newton, 4th one, this corner, 7 newton, and the 5th one, on this corner, 9 newton, okay, 5 forces, acting on our regular hexagon, starting from a corner, and ending with other corners of the hexagon, मतलब एक force, यहां आएगा, यह पूरे corner तक जा रहा है forces, 1 newton, 3 newton, 5 newton, 7 newton, and 9 newton, तो ऐसा भी हमारा regular hexagon है, तो गिएटो find out the angles, अब देखो यहां पे, total अंदर में, अंदर के side में, दो side है अब, एक side, एक side, इन दोनों की बीच में, अगर 120 degree है, तो यह कितने ओर है besides, 1, 2, 3, और 4, तो 120 को force डिवाड करेंगे, तो यह angle कितना होगा, 30 degree, यह भी 30 degree होगा, यह भी 30 degree होगा, 30, 30, 30 होगी हैं सब, ओके, तो इस force को तो में बाहर से 60 मिल गया, तो हम वो 30 नहीं लेंगे, इसका काम होगया ना इनका, यह जो force है, यह तो horizontal है, इसका भी काम होगया, यह जो force है, 3 newton वाला, इसको 30 degree में लिया, x axis से, तो इसका भी काम होगया, 9 newton का भी काम होगया, 1 newton का भी होगया, और 3 newton का भी होगया, हमें बस निकाल लाए 5 और 7 newton का angle from x axis इधर और y axis, हमारे पस x axis अवेलेबल है, तो यहां से 5 newton का angle कितना होगा, 30 प्लस 30 is equal to 60, तो यहां से 5 newton का होगा, 60 degree, और यहां से यह कितना होगा, 90, 30, 30, 30, 90 मतला हो वो वर्टिकल हो जाएगा, ओके, तो यहां उसका हम क्या करेंगे, फुटबॉल को बाहर निकालते हैं, पेंटेगॉन को निकाल देते हैं, यहां से, इस इस और फुटबॉल, यहां फुटबॉल था, तो इसको 5 forces are act हो रहे, with some angle, और वो एक regular hexagon form हो रहा है, तो ठीक से देखो, कोशिश करो, समझने की, मैंने जो angles लिखे, आपको दिख रहा होगा, प्रॉपरली है, इसे फुटबॉल है, यहां एक फुटबॉल है, एक force जो 1 newton का है, वो horizontally act हो रहा है, उसका magnitude है 1 newton, दूसरा जो force है, 3 newton का, वो 30 degree के साथ, x-axis का, कितना है हो, 30 newton, तो तीसरा है, 60 degree from x-axis, that is 5 newton, 4th 90 है, तो vertical होगा, 7 newton, और जो 5th है 9 newton, वो इदर से angle बना रहा है, 60 degree, यह angle लेंगे, यह नहीं लेंगे, वो लेना है, तो यहां से आपको 30 लेना पड़ेगा, अप ले सकते है, सब्सक्राइब, प्रॉब्लम नहीं, 90 degree, 9 newton, I am focusing on horizontal axis, मेरा focus है कि, मैं x से loose up angles, अब यह 90 है, ओके, I got all the angles, अब मैं क्या करता हूँ, इस pentagon को यहां से निकाल देता हूँ, मुझे angles भी मिल गए, magnitude भी मिल गए, तो आपको यह pentagon draw करना पड़ेगा, exam में, इनरी draw करते हैं उसको, अच्छे से, देखा भी, यहां football है, एक force इधर act होना है, नीच्छे ट्रोब करना है, यहां football है, दूसरा force 30 डिग्री के साथ, magnitude है 3 डिग्री, एंगल है 30 डिग्री, तीसरा force है 5 डिग्री, एंगल है total 60 डिग्री, तीसरा force vertically जा रहा है, 7 newton, ओके और 4 डिग्री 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 रॉँ दिग्री में, 9 newton, ऐसा है, अभी इनको हमें resolve करना पड़ेगा, थोड़ा भाहर लेता हूं इसको, 3 newton, we got the angles, अभी हे 90 डिग्री है, अभी इनको रिज्वाल करते हैं, यह force को रिज्वाल करना पड़ेगा, इसको रिज्वाल करना पड़ेगा, और इसको रिज्वाल करना पड़ेगा तो कर लेते हैं 30 degree with horizontal तो 3 cos 30 3 sin 30 दोनो plus में आएंगे 1st quadrant में, then this one angle horizontal के साथ है, तो cos horizontal के साथ जाएगा, cos 60 5 sin 60 यह भी plus, यह भी plus, इसको कुछ करने की जोड़त नहीं, अभी इसको resolve करते हैं ओके, angle again horizontal के साथ है, तो cos horizontal के साथ ही जाएगा, cos 60 9 sin 60 अभी यह plus होगा, यह minus होगा, second quadrant में तो this is our resolution, हमने resolve कर दिया, एक, दो, तीन फोर्सेश का अब हम क्या करते हैं, इसके बार में, summation of f of x, because we have to find out resultant, what is the formula of resultant, r is equal to under root, summation of f of x का square plus, summation of f of y का square, तो we have to find out summation of f of x, means summation of all the horizontal forces along x-axis, see here, कितने horizontal force है हमारे पास, यह 1, 2, 3 and 4, 4 horizontal forces है, 1 by 1 लेते हैं, anti-clockwise में, 1 newton, plus में, ना इस plus में, 3 cos 30, यहा लेके दा हमारे, plus 5 cos 60, okay, यह और का है, horizontal यहा है, minus 9 cos 60, minus 9 cos 60, we'll put all the values at a time in the calc, but take care, while putting the values, 1 plus 3 cos 30, bracket close, plus 5 cos 60, bracket close, minus 9 cos 60, bracket close, I'm getting the value, that is, in plus 1.59, 598, मतलब कितना लिक सकते हम, this is a newton, summation of f of x, is equal to 1.59, मतलब हम 6 लिक सकते हम, 6 newton, plus 9, okay, then we'll find out, summation of f of y, यहा लिखता हम, summation of f of y, is equal to, all vertical forces, plus 3 sin 30, okay, then plus, 5 sin 60, 4th one is plus 7, then the 5th one is, plus 9 sin 60, see here, all are in plus, because all force is going upward, 3 sin 30, bracket close, plus 5 sin 60, bracket close, plus 7, plus 9, sin 60, bracket close, we'll get the value in plus, that is, summation of f of y, यहा लिक दोन, इनका summation कितना आया, 20.62 newton, plus 9, we're getting summation of f of y, is equal to plus 20.62, okay, once we know, f of x and f of y, you can easily calculate the result, okay, pause करके देख लो, आप, बाद में, ओके, तो यहां हमारा formula है, r is equal to, under root summation of f of x square, plus summation of f of y square, इन दोनों को यहां पे लाते हैं, f of x कितना है हमारा, 1.6 bracket square, plus f of, summation of f of y, is 20.62 bracket square, r is equal to, under root, अभी क्याल से में मेरे पास, already summation of f of y का value है, तो उसको हम क्या करेंगे, answer square कर देंगे, plus 1.6 square, I get some value, 427.924, under root answer कर लेते हैं, बाद में, resultant I am getting, r is equal to, 20.686, क्या लिक सकते हैं इसको, 20.69 newton, once we know, resultant, इसका direction में निकाल लेते हैं, theta is equal to tan inverse, summation of f of y, summation of f of x, is equal to tan inverse, f of y is 20.62 upon 1.6, directly put कर तो में, shift tan inverse, bracket में, 20.62 upon 1.6, I will get, theta is equal to 85.56 degree, okay, so this is my answer, 85.56, then finally, in the last, we have to show it on, quadrant system, x and y-axis, okay, minus, plus, plus, minus, both are, the values of r, summation of f of x, and f of y are in plus, f of x, f of y, plus, plus, मतलब, first quadrant में, have you observed, पूरे जो, maximum forces है, वो first quadrant में जा रहे थे, hexa 1 के, तो, the answer भी, first quadrant में ही आ रहा है, उसका, जो resultant होगा, वो first quadrant में ही आ रहा है, तो resultant का value कितना है, 20.69, और इसका direction, जो theta है, कितना मिला, 85.56, 85.56, degree, then resultant is equal to, 20.69, Newton, तो यह show करना होगा, आपको last में, अब question में सिर्फ find out, the resultant बोला था, लेकिन हमने direction भी निकाला, और वो show भी किया, ओके, so I hope, I hope that कि, hexagon पे अगर question आएगा, तो आप solve कर पाएंगे, thank you very much for watching this video, take care, see you, bye bye,